नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Prashant Pote, vascular and intervention radiologist. आज आपके साथ शेयर करूंगा कुछ ऐसे तरीके जिससे आप varicose vein का ऑपरेशन अवॉइड कर सकते हैं, ऑपरेशन से बच सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। फर्स्ट एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट होता है varicose vein डेवलप होने का कारण लॉन्ग स्टैंडिंग और या सिटिंग जॉब। अगर आपका जॉब ही ऐसा कुछ है जिसमें आपको ज़्यादा देर खड़े रहना है या आप बिल्कुल भी अवॉइड नहीं कर सकते, तो कोशिश कीजिए कि कुछ देर बाद, जैसे कि एक या दो घंटे बाद कुछ ब्रेक लें जिसमें आप पैर ऊपर रख के या एटलीस्ट हॉरिजॉन्टल लेवल पे रख के ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव कर सके। मेन कारण होता है varicose vein बनने का लॉन्ग स्टैंडिंग, जिसके वजह से वेन्स में ब्लड पूल हो जाता है और वो रिटर्न हार्ट के तरफ नहीं जा पाता है। तो ज़्यादातर कोशिश करें कि लॉन्ग स्टैंडिंग अवॉइड करें। अगर आपका जॉब ऐसा है कि ये चीज़ें आपको परमिट नहीं करता है रेस्ट करने के लिए, तो आप सेकंड ऑप्शन में आ सकते हैं जो होता है स्टॉकिंग यूज़। ऐसे वर्क करने के समय आप स्टॉकिंग यूज़ ज़रूर कीजिए। स्टॉकिंग हेल्प करता है बाहर से जो इन नसों को दबा के रखता है, दबाने की वजह से ब्लड फ्लो इम्प्रूव होता है। एक जगह पे खड़े रहना अवॉइड करना है, बट आप अगर मूवमेंट कर रहे हैं या थोड़ा थोड़ा ऊपर नीचे सीढ़ियाँ चढ़ रहे हैं तो ये हेल्प करता है काफ मसल पंप करने के लिए। जैसे ही काफ मसल पंप होती है, ब्लड फ्लो ऊपर की तरफ जाता है और जो ब्लड पूल हुआ है वेसल्स में वो बैक टू नॉर्मल सर्कुलेशन में आ सकता है। तो स्टॉकिंग ये सब चीज़ों में हेल्प करता है। तो ज़रूरी है कि आप दिन में आठ से दस घंटा स्टॉकिंग का यूज़ करें अगर आपका जॉब लॉन्ग स्टैंडिंग या लॉन्ग सिटिंग वर्क है तो। थर्ड पॉइंट पे आते हैं हम, ओबेसिटी। अगर मोटापा है, मोटापा एक इम्पॉर्टेंट कारण हो सकता है varicose vein डेवलप होने का, तो वेट रिडक्शन करना उतना ही इम्पॉर्टेंट है साथ साथ varicose vein treatment के। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप varicose vein का ट्रीटमेंट कर रहे हो और वेट वैसे ही है तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। वेट रिडक्शन आप कैसे कर सकते हैं? रेगुलर एक्सरसाइज, जो भी आपकी फेवरेट एक्सरसाइज है वो आप कर सकते हैं, वो आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा आपके मसल टोन बढ़ाने के लिए। मस जितने भी एक्सरसाइज है जो लेग मसल्स के टोन बढ़ा सकते हैं, वो साथ साथ उसके अंदर के वेन्स के भी टोन बढ़ाते हैं और ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव करते हैं। एक्सरसाइज में आप कोई भी एक्सरसाइज यूज़ कर सकते हैं, जैसे योगा, जिम, साइकिलिंग या evening brisk walking. Simple walking नहीं बोल रहा हूँ मैं, जैसे टहलने जा रहे हैं पार्क में तो उससे कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है। वॉकिंग should be brisk, ताकि काफ मसल और पैर के जितने भी मसल वो एक्टिवली वर्क करे और तभी ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव होता है। अगर आपका वर्क या प्रोफेशन आपको परमिट करता है तो पूरे वर्क शेड्यूल में आप तीन से चार बार कोशिश करें कि पैर ऊपर रख के पाँच मिनट रखें ताकि ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव हो। जब आप घर आ जाते हैं ड्यूटी से तब आप कोशिश करें कि दीवार को पैर लटका के रखें, ताकि पाँच से दस मिनट ऐसे रखेंगे तो ब्लड जो नीचे जमा हुआ है नॉर्मल सर्कुलेशन में वापस आएगा और आपको ही खुद फील होगा कि जो पैर आपका varicose veins की वजह से काफ़ी हेवी लग रहा है, पाँच या दस मिनट ऐसे ही ऊपर पैर लटका के रखने से ये ब्लड फ्लो इम्प्रूव होता है और ब्लड पैर आपका हल्का लगने लगेगा। कुछ कुछ डाइटरी मॉडिफिकेशंस हम आपको सजेस्ट करते हैं। इसके लिए हमने एक डिटेल वीडियो बनाया है varicose veins में क्या क्या डाइट लेनी चाहिए, इसका लिंक आप, आपके साथ शेयर कर रहे हैं, इसको भी ज़रूर देखिए। कुछ टैबलेट्स आती हैं जैसे वेनोस्मीन, वेनफ्लक्स से कुछ कुछ कंपनियों के टैबलेट्स आती हैं जिसमें होता है फ्लेवोनॉइड्स। फ्लेवोनॉइड्स आपको डाइट से ही मिलता है, तो डाइट से भी ले सकते हैं या फिर इस टैबलेट के द्वारा। इन टैबलेट में भी जो एक्सट्रैक्ट होता है वो इन फ्रूट्स के द्वारा ही आता है, जैसे सिट्रस फ्रूट से, ऑरेंज पील से, उनसे ही एक्सट्रैक्ट निकाल के लाते हैं। तो आप आइदर टैबलेट यूज़ कर सकते हैं या फिर आप आपके डाइट में ही इसको इंक्लूड करके उसको एडिक्वेट रिक्वायरमेंट प्रोवाइड कर सकते हैं। एक और चीज़ है, जैसे बहुत लोग बताते हैं कि कुछ मसाज कर सकते हैं कि नहीं। हाँ, आप डेफिनेटली मसाज कर सकते हैं, बट हेवी मसाज नहीं करना है कि ऐसे बहुत दबा दबा के मसाज कर रहे हैं। उसमें सुपरफिशियल वेन ऑलरेडी जिसमें ब्लड फ्लो कम है वो डैमेज होने का रिस्क रहता है। बट मसाज इस तरह से कीजिए ताकि नीचे से स्ट्रोक करेंगे धीरे धीरे तो ब्लड ऊपर की तरह डायरेक्शन में मसाज कीजिए ताकि जो जमा हुआ ब्लड है वो ऊपर की तरह जाए। तो दोस्तों ये कुछ सिंपल सिंपल तरीके थे जो मैंने आपको बताए हैं, जो आप अपने डेली लाइफ में यूटिलाइज़ करके varicose veins का प्रिवेंशन रोक सकते हैं, varicose veins आगे बढ़ने से रोक सकते हैं। इस स्टेज में ना जाए कि उसको ऑपरेट कराना पड़े। ये काफ़ी सिंपल और आसान तरीके हैं, आप डेली लाइफ में इसको यूज़ कीजिए और varicose veins प्रिवेंशन कीजिए। धन्यवाद।